VK News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।
तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार जैसे बयान देने वाली मायावती इन दिनों ब्राह्मणों को समझाने बुझाने में लगी है। कभी बुआ और बबुआ की राजनीति करने वाली मायावती अब अखिलेश से दूर दूर रहती है और अब इन्हें अपने ही भतीजे से डर सताने लगा। मायावती विधानसभा चुनावों को लेकर बेहद उत्साहित है। प्रदेश में सियासी बिसात भी बिछ चुकी है। मोदी ने अलीगढ़ आकर पारा भी गर्म कर दिया और इन सब के बीच मायावती ने परिवारवाद के आरोपों से बचने के लिए अपने भतीजे AKASH ANAND को एक साइड कर दिया है। आपको बता दें कि जनवरी 2019 में मायावती ने पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए अपने भतीजे AKASH ANAND को नेशनल कोऑर्डिनेटर बनाया था। AKASH ANAND भी पार्टी के लिए लगातार मेहनत कर रहे थे और अगले साल होने वाले 2022 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर काफी सक्रिय भी थे। यहां तक कि आकाश की बनाई सोशल मीडिया की टीम भी काफी आक्रामक दिखी, जिससे बड़ी संख्या में पार्टी के समर्थक भी जुड़े। लगातार वो विपक्षी दलों पर हमलावर भी थे। जाहिर है कि इसका सियासी फायदा भी मिलता, लेकिन मायावती ने कथित रूप से उनको एक साइड कर दिया है। माना जा रहा है कि AKASH ANAND के एक्टिव होने से ब्राह्मणों में नाराजगी बढ़ सकती है, क्योंकि इधर mayawati brahman मतदाताओं को मनाने में जुटी है और इसके लिए सियासी बिसात पर उन्होंने पार्टी महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा को आगे कर दिया। इस बीच चर्चा ये भी थी कि 2022 में बसपा की तरफ से मुख्यमंत्री चेहरा सतीश चंद्र मिश्रा हो सकते हैं, लेकिन इस पर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई। उधर सतीश चंद्र मिश्रा के प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में कई जगह उनके पुत्र कपिल मिश्रा भी एक्टिव नजर आए। ऐसे में मायावती एक चुनावी दांव खेल सकती है और इसके लिए उन्होंने भतीजे आकाश को ही किनारे कर दिया, जिससे कि ब्राह्मण वोटरों में ये संदेश ना जाए कि मायावती भी परिवारवाद कर रही है और बसपा सिर्फ दलितों की पार्टी है। तो अब देखना होगा कि मायावती को इसका फायदा मिल पाएगा या नहीं और क्या अब भारतीय राजनीति की परिभाषा बदलने वाली है। क्या अब जनता परिवारवाद नहीं बल्कि जमीनी नेता को अपने मुखिया के रूप में देखना चाहते हैं।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 digital news channel VK News.